मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखिए। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों, वर्ष 2023 में मलमास कब से शुरू होगा और कब समाप्त होगा और इस महीने में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदी पंचांग के अनुसार साल 2023 बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि इस साल अधिक मास है। हिंदी कैलेंडर के अनुसार हर तीन साल बाद एक अतिरिक्त महीना और जुड़ जाता है, जिसे मलमास, अधिक मास या पुरुषोत्तम मास कहा जाता है। अधिक मास में सूर्य की संक्रांति नहीं होती है, यानी पूरे माह में सूर्य का राशि परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए यह माह मलिन हो जाता है। इसलिए ऐसे माह को मलमास कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि अधिक मास भगवान विष्णु को समर्पित होता है, इसलिए इस मास में भगवान विष्णु की पूजा का विशेष महत्व होता है। मलमास में ग्रह शांति, दान पुण्य, तीर्थ यात्रा, विष्णु मंत्रों का जाप जरूर करना चाहिए। इससे मलमास के अशुभ फल खत्म हो जाते हैं और पुण्य फल की प्राप्ति होती है। कहा जाता है कि मलमास में भगवान विष्णु की पूजा करने वाले को भगवान विष्णु स्वयं आशीर्वाद देते हैं, उनके द्वारा किए गए पापों का नाश करते हैं और उनकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। मित्रों, अब मलमास के महीने में पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मलमास या अधिक मास में सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि कर ले। इसके बाद साफ वस्त्र पहन ले। फिर पूजा स्थल पर कलश की स्थापना करें। इसके बाद एक चौकी पर पीला वस्त्र बिछाकर उस पर भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की प्रतिमा स्थापित करें और पूजा करते समय अखंड ज्योत जलाएं। इसके अलावा इस पूरे महीने में भगवान शालिग्राम का भी पूजा करना चाहिए और तुलसी के पत्ते पर चंदन से ओम या श्री कृष्ण लिखकर भगवान शालिग्राम को अर्पित करें और शाम के समय दीपदान जरूर करें।
मित्रों, आइए जानते हैं मलमास के महीने में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार अधिक मास के स्वामी भगवान विष्णु हैं। अधिक मास में भले ही मांगलिक कार्य, जनेऊ संस्कार, शादी विवाह, गृह प्रवेश, मुंडन आदि शुभ कार्य नहीं होता है, लेकिन पूजा पाठ, जप तप, व्रत उपवास जैसे धार्मिक कार्य आदि करना मंगलकारी होता है। मलमास के महीने में व्यापार की शुरुआत नहीं करना चाहिए, बल्कि इस महीने में पीले फूल, केले, नारियल, पीले वस्त्र, भोजन आदि का दान करना शुभ होता है और गाय ब्राह्मण की सेवा करनी चाहिए। और मलमास के महीने में गाय ब्राह्मण की सेवा जरूर करनी चाहिए। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2023 में मलमास 18 जुलाई से शुरू होगा और 16 अगस्त 2023 को समाप्त होगा।